हेलो बेटा, आज करेंगे हम नील की खेती कैसे होती थी। देखो बेटा, हमारा जो नील था, भारतीय जो नील था, उसकी यूरोप के बाज़ारों में काफ़ी डिमांड थी। क्यों डिमांड थी? क्योंकि इसका रंग बड़ा चमकदार और गहरा नीला आता था। और यूरोप के जो रंगरेज थे, जो कपड़ा रंगने वाले थे, वो भारतीय नील को काफ़ी पसंद करते थे। और औद्योगिकीकरण के कारण वहाँ जो कपास थी वो ज़्यादा मात्रा में पैदा हुई, कॉटन ज़्यादा मात्रा में पैदा हुई, तो इस प्रकार जो भारतीय नील की जो डिमांड थी वो वहाँ पर काफ़ी बढ़ गई थी। इसलिए यहाँ पर अंग्रेज़ों ने यहाँ रुक किया और यहाँ पर नील की खेती करने लगे बेटा, और यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा पैसा लगाने लगे नील की खेती में। अब देखते हैं हम कि नील की खेती कैसे की जाती है। तो देखते हैं बेटा कैसे की जाती है। देखो बेटा, नील की खेती के दो मुख्य तरीके थे, एक तो निज और दूसरा था रेती। निज खेती को क्या थी? निज खेती की व्यवस्था में बागान मालिक था ना, जो खेती कर, खेती करता था बेटा, नील की खेती करता था, उसके बड़े बड़े बागान लगाए जाते, चाय का बागान होता है जैसे, ऐसे नील के बागान होते थे बेटा। और बागान मालिक क्या करता था? खुद अपनी ज़मीन में नील का उत्पादन करते थे, यानी जहाँ पर वो नील की खेती करते थे वो ज़मीन भी उसी की होती थी, अपनी खुद की होती थी, यानी कि निज खेती बेटा। तो या तो वह ज़मीन खरीद लेते थे और या फिर दूसरे ज़मींदारों से ज़मीन भाड़े पर ले लेते थे, वहाँ पर खेती करते थे। यानी कि ज़मीन अपनी भी हो सकती है, लेकिन वो भाड़े पर दूसरों से अपनी, भाड़े पर दूसरों की ज़मीन भी ले सकते थे और फिर उस पर खेती करते थे। तो मज़दूरों को काम पर लगाकर नील की खेती करवाते थे। इस प्रकार ये कैसे क्या था तरीका, ये निज खेती का था बेटा। अब आते हैं बेटा निज खेती की समस्याएं क्या थी। देखो बेटा, बागान मालिकों को निज खेती का क्षेत्रफल फैलाने में मुश्किलें आ रही थी। क्यों क्यों आ रही थी? क्योंकि नील की खेती केवल उपजाऊ जमीन पर ही की जा सकती थी और ऐसी ज़मीन जो उपजाऊ होती थी वहाँ पर पहले ही आबादी बहुत ज़्यादा थी और छोटे मोटे ही खेत उनके हाथ लग पाते थे और नील की खेती करने के लिए उन्होंने बड़े बड़े भूखंड चाहिए थे। इस तरह की ज़मीन उन्हें कहाँ से मिल सकती थी? और उन्होंने नील की फैक्ट्री के इर्द गिर्द पट्टे पर ज़मीन लेने के प्रयास कर दिए और वहाँ के किसानों को हटवा दिया, या तो उनसे ज़मीन खरीद ली या फिर उनसे ज़बरदस्ती हटवा दिए बेटा। और उनको जो वहाँ पर रहते थे किसान आसपास जिनकी ज़मीन थी उनसे क्या किया, या तो उनकी ज़मीन खरीद ली या वो ज़बरदस्ती वहाँ से हटवा दे या पट्टे पे ले लिया। इससे क्या हुआ कि टकराव और तनाव पैदा हो जाता था। मजदूरों का इंतजाम करना भी मुश्किल था। क्यों? क्योंकि बेटा बड़े बागान के लिए बहुत सारे मजदूरों की ज़रूरत होती थी और मजदूरों की ज़रूरत भी सबसे ज़्यादा उसी समय होती थी जब किसान धान की खेती में व्यस्त रहते थे। और बड़े पैमाने पर निज की खेती के लिए बहुत सारे हल बैलों की भी ज़रूरत थी, क्योंकि एक बीघा नील की खेती के लिए दो हल चाहिए होते थे। इसका मतलब यह था कि अगर किसी बागान मालिक के पास एक हज़ार बीघा ज़मीन है तो उसे दो हज़ार हलों की ज़रूरत पड़ती थी और हलों को खरीदना और उनका रख रखाव एक बहुत बड़ी समस्या थी और किसानों से भी हल नहीं मिल सकते थे।
क्योंकि क्यों उन्हें अपने लिए ही इन चीज़ों की ज़रूरत होती थी और जिस समय नील उत्पादकों को ज़रूरत होती थी उसी समय किसानों के हल बैल भी चावल की खेती में व्यस्त रहते थे। और 19वीं सदी के आखिरी तक बागान मालिक निज खेती का क्षेत्रफल फैलाने में हिचकिचाने लगे थे, यानी काफ़ी समस्या आने लगी थी क्योंकि उन्हें मजदूर नहीं मिलते थे, हल नहीं मिलते थे, बैल नहीं मिलते थे और काफ़ी उपजाऊ भूमि के जो बड़े बड़े भूखंड है वो नहीं मिलते थे। और इस प्रकार बेटा ये ज़्यादातर ये अपनी निज खेती का जो क्षेत्रफल है यानी इसका दायरा बढ़ाने के लिए वो हिचकिचाने लगे थे क्योंकि इसमें बहुत सारी दिक्कतें आती थी। और इस व्यवस्था के तहत नील की पैदावार जो वाली जो 25 प्रतिशत से भी कम ज़मीन आती थी, यानी जो निज खेती करने वाले जो ज़मींदार होते थे वो सिर्फ 25 परसेंट ही थे बेटा की ज़मीन ही आती थी और बाकी ज़मीन पर रेती व्यवस्था के अंतर्गत खेती होती थी बेटा। ये तो थी बेटा निज खेती के बारे में, यानी निज खेती कैसे होती थी, निज खेती की समस्याएं क्या थी। अब देखते हैं हम रेत की ज़मीन पर नील की खेती कैसे होती थी वो देखते हैं हम अब बेटा। अब देखते हैं बेटा रेतों की ज़मीन पर नील की खेती। देखो बेटा, रेती व्यवस्था के तहत बागान मालिक है ना रेतों के साथ एक अनुबंध करते थे, एक समझौता करते थे और कई बार वे गांव के मुखियाओं को भी रेतों की तरफ से समझौता करने के लिए बाध्य कर देते थे और जो अनुबंध पर दस्तखत कर देते थे उन्हें नील उगाने के लिए कम ब्याज दर पर बागान मालिकों से नकद कर्जा मिल जाता था और कर्जा लेने वाले रेतों को कम से कम अपनी 25 परसेंट यानी 25 प्रतिशत जो ज़मीन थी उस पर नील की खेती करनी होती थी। बागान मालिक क्या करते थे, बीज और उपकरण मुहैया करवा देते थे किसान को, और जबकि मिट्टी को तैयार करना, बीज बोना, फसल की देखभाल करने का जिम्मा किसका होता था, वो काश्तकार का या किसान का होता बेटा, रेत का होता था। और जब कटाई के बाद फसल बागान मालिक को सौंप दी जाती थी तो रेत को जो किसान था उसको नया कर्जा मिल जाता था और वही चक्कर दोबारा से चलने लग जाता था। पहले जो किसान इन कर्जों से बहुत आकर्षित हुए थे, यानी काफ़ी अच्छा मुनाफे का उन्हें सौदा लगा था किसानों को, तो उन्हें जल्दी ही समझ में आ गया था कि यह व्यवस्था बहुत कठोर है और इसके जाल में फंस के फिर हमारे जो ये कर्जा है ये काफ़ी उतरता ही नहीं है, क्योंकि नील की जो कीमत मिलती थी उन्हें बहुत कम होती थी और कर्जे का जो सिलसिला था वो कभी ख़त्म ही नहीं होता था। और इसके साथ समस्याएं और भी थी कि बागान मालिक चाहते थे कि किसान अपनी सबसे बढ़िया खेतों में ही नील की खेती करे, लेकिन नील की खेती के साथ परेशानी यह थी कि उसकी जड़ें बहुत गहरी होती थी और वह मिट्टी की सारी ताकत को खींच लेती थी और नील की कटाई के बाद वहाँ धान की खेती नहीं की जा सकती थी कि धान की खेती अच्छी नहीं होती थी। इस प्रकार बेटा रेत भी परेशान हो गए थे। और ये थी बेटा रेती जो खेती थी उसकी कुछ मुश्किलें बेटा, यानी कि किसान जो होता था वो कर्जे में फंस जाता था बेटा, उसके लिए मुनाफे का ये बिल्कुल सौदा नहीं था, रेती जो व्यवस्था थी बेटा। तो आई होप बेटा आपको समझ में आ गया होगा। थैंक यू बेटा।